इसकार पपाद्यक महोदे मैं समस्ता हूँ कि अब तक इस वैदेशिक नीती पर ना केवल इस ओर के सदस्यों ने ही बलकि दूसरी ओर के सदस्यों ने भी परधान मंतरी जी को धन्यवाद दिया है इसलिए मैं अपनी तरब से धन्यवाद दे कर उनका बोज बढ़ाना नहीं चाहता इसमें कोई संदेह नहीं कि इस सदन के सभी सदस्यों चाहे वे किसी भी पार्टी से संबंध रखते हूँ इस बात से पूरे सहमत हैं कि हमारी विदेश मीती ने संसार में हमारा सिर उचा उठा दिया है हमने पंचसील के सिधान्त को संसार के सामने रखा है यदि हम उसके आधार भूत से धान्त पर दिश्टी पात करें तो हमको पता चलता है कि हमने संसार में एक जो सबसे बड़ा काम किया है वह यह है कि हमने तनाव को कम करने की खोशिश की है विश्श में हमने नई नई स्वतंत्रता प्राप्त की हो तो हमारे सामने बहुत से प्रश्न थे उनके साथ ही हमारे दो बड़े गुट थे जोकी एतम बम और दूसरे बम लिये हुए हमको चुनावती दे रहे थे कि अगर हमने उनमें से किसी एक गुट को जोईन नहीं किया तो हमको बड़ी कठिनाई होगी उस समय भी हमारे परधान मंत्री ने हमारे देश की वैदेशिक नीती को इसी अस्तर पर रखा जिसके कारण आज हम संसार में अपना सीर उचा उठा सकते हैं हमने जो संसार के सामने पंचसील के सिध्धांत को रखा उसका सबसे बड़ा फल यह हुआ की एक सम्मेलन हुआ जिसकी और मैं आपका ध्यान दिलाना चाता हूँ इस सम्मेलन में गत वर्ष अप्रेल महिने में संसार के 29 राष्टों ने जो की एशिया और अफरीका से संबंध रखते थे यह गोशना की कि हम संसार में ठनाव कम परना चाते हैं और साथ ही हम यह चाते हैं कि संसार में जो विभिन सामाजिक और आर्थिक नीत्यां हैं कि वे साथ साथ चल सकें हमारी वैयदेशिक नीती में जो जो सबसे महत्वपोर्ण चीज है वह है त्रह अस्तित्व की भावना श्यक्नी लख्षा साथ बासा पीज़ागे